हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों, यदि आपके पास medi Assist की पॉलिसी है और इंश्योर पर्सन जो है वो हॉस्पिटलाइज हुआ है तो उसके लिए आप जो है Reimbursement का क्लेम फॉर्म भरने जा रहे हैं। तो अभी की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इस फॉर्म को आप कैसे भर सकते हैं। चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। इस क्लेम फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए जो है आप medi Assist की ऑफिशियली वेबसाइट पर आप जा सकते हैं और उनकी ऑफिशियली वेबसाइट पर इस फॉर्म को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं Medi Assist reimbursement claim form to be fill by the insured policy number. तो यहाँ जो है आप अपनी पॉलिसी नंबर लिखेंगे और जो प्राइमरी इंश्योर्ड है उसका यहाँ नेम लिखना होगा। प्राइमरी इंश्योर्ड को जो है यहाँ अपना सरनेम, फिर जो फर्स्ट नेम है वो यहाँ लिखेंगे और मिडल नेम कोई है तो वो यहाँ लिखेंगे। फिर प्राइमरी इंश्योर्ड का जो यहाँ एड्रेस है वो यहाँ लिखना है। एड्रेस लिख देने के बाद यहाँ सिटी लिखना है, यहाँ स्टेट लिखना है, यहाँ पिन कोड लिखना है और यहाँ फ़ोन नंबर यहाँ लिख देना होगा और यहाँ ईमेल आईडी यहाँ लिख देनी होगी। जो पर्सन हॉस्पिटलाइज हुआ है उसकी कोई इंश्योरेंस हिस्ट्री है तो वो यहाँ डिटेल भरनी होगी। Detail of insured person hospitalise, जो इंश्योर्ड पर्सन है वो जो हॉस्पिटलाइज हुआ है उसकी डिटेल यहाँ भरनी है। जो इंश्योर्ड पर्सन जो हॉस्पिटलाइज हुआ है उसका लास्ट नेम, फर्स्ट नेम और मिडल नेम यहाँ लिखना होगा। जो जेंडर है, मेल है तो मेल पे टिक कीजिए, फीमेल है तो फीमेल पे टिक कीजिए। फिर जो पर्सन हॉस्पिटलाइज हुआ है उसकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ लिखनी होगी। रिलेशन टू प्राइमरी इंश्योर्ड, जो पर्सन हॉस्पिटलाइज हुआ है उसके साथ इनका रिलेशनशिप क्या है वो यहाँ उस हिसाब से यहाँ टिक करना होगा। ऑक्यूपेशन, जो भी ऑक्यूपेशन है वो यहाँ टिक कर दीजिएगा। एड्रेस, यहाँ एड्रेस भर दीजिएगा। यहाँ सिटी, यहाँ स्टेट, यहाँ पिन कोड और कोई ईमेल आईडी है तो वो यहाँ लिख दीजिएगा। डिटेल ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन, तो यहाँ जो है हॉस्पिटलाइजेशन की डिटेल भरनी होगी। जिस हॉस्पिटल में एडमिट हुए हैं उस हॉस्पिटल का नेम यहाँ लिखना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं रूम कैटेगरी ऑक्यूपाइड। जो पर्सन हॉस्पिटलाइज हुए हैं उनका रूम जिस हिसाब से था उस हिसाब से यहाँ आपको टिक करना होगा। फिर आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं हॉस्पिटलाइजेशन ड्यू टू, तो उनको हॉस्पिटलाइज किस कारणवश होना पड़ा उस हिसाब से यहाँ आपको टिक करना है। फिर नीचे आएंगे डेट ऑफ एडमिशन, जिस जो पर इंश्योर पर्सन जो हॉस्पिटलाइज हुआ है उनका हॉस्पिटल में कब एडमिट हुए हैं उस दिन का डेट, फिर जिस समय एडमिट हुए हैं वो टाइम, जिस दिन हॉस्पिटल से वो डिस्चार्ज हुए हैं उस दिन की डेट, फिर वो टाइम जिस टाइम पे वो डिस्चार्ज हुए हैं। फिर आप नीचे आएंगे, डिटेल ऑफ क्लेम। मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, आप जो है प्री हॉस्पिटलाइजेशन और मेन हॉस्पिटलाइजेशन और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन का आप एक साथ भी क्लेम कर सकते हैं और आप अलग-अलग भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। प्री हॉस्पिटलाइजेशन एक्सपेंस, जैसे कि मैं प्री हॉस्पिटलाइजेशन एक्सपेंस और मेन क्लेम का एक्सपेंस मैं एक साथ करने वाला हूं और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन का एक्सपेंस जो है मैं उसके लिए मैं बाद में क्लेम करूंगा। तो आप आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप प्री, मेन और पोस्ट का एक साथ क्लेम करना चाहते हैं या फिर आप मेन क्लेम का एक मतलब करना चाहते हैं और प्री और पोस्ट का बाद में करेंगे, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं जैसे कि मैं प्री और मेन का करने जा रहा हूँ तो मेरा प्री हॉस्पिटलाइजेशन का एक्सपेंस जो था वो मैंने लिख दिया है। फिर मेन हॉस्पिटलाइजेशन का एक्सपेंस जो था मेरा वो मैंने यहाँ लिख दिया है। फिर यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं claim document submit check list. तो मैं यहाँ आपको एक बात बताना चाहूँगा, ये जो आप फॉर्म भर रहे हैं इसको फॉर्म ए बोलते हैं। फॉर्म बी भी आपको साथ में ओ, मिला होगा, तो उस फॉर्म बी को जो है वो हॉस्पिटलाइज हॉस्पिटल वाले भरते हैं, तो वो आपको सबमिट करना होता है। तो यहाँ आपको टिक करना होगा। हॉस्पिटल का मेन बिल भी आपको सबमिट करना है, फिर हॉस्पिटल का ब्रेकअप बिल भी सबमिट करना है। हॉस्पिटल में आपको जितने भी रसीदें वगैरह मिली हैं वो भी आपको सबमिट करनी होती है। डिस्चार्ज समरी भी सबमिट करनी होती है। आपको कोई फार्मेसी का एक्सपेंस है उसको भी आप क्लेम कर रहे हैं तो आपको जो है उसका भी फार्मेसी के बिल्स भी लगेंगे। आपको इनमें से जो जो मतलब आपको मिला है हॉस्पिटल के हॉस्पिटलाइजेशन के दौरान, तो आपको उस हिसाब से यहाँ आपको टिक करना है। मेन मेन तो जो है आपको क्लेम फॉर्म तो आपको ये ये आपको सबमिट करना ही होता है। फिर हॉस्पिटल का मेन बिल भी सबमिट करना होता है, ब्रेकअप बिल भी सबमिट करना होता है। फिर हॉस्पिटल में आपने जितने पेमेंट्स की हैं उनकी रसीदें भी आपको सबमिट करनी होती हैं। फिर हॉस्पिटल के डिस्चार्ज समरी भी सबमिट करनी होती है। और आप फार्मेसी का क्लेम कर रहे हैं तो फार्मेसी की बिल वगैरह भी आपको चाहिए होते हैं, साथ में उनकी प्रिस्क्रिप्शन भी ज़रूरी है। तो इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डिटेल ऑफ बिल एनक्लोज्ड। तो यहाँ जो है मैं हॉस्पिटल मेन क्लेम कर रहा हूँ तो जो मेरा मेन क्लेम का अमाउंट है वो मैंने यहाँ लिख दिया है। फिर प्री हॉस्पिटलाइजेशन का जितना एक्सपेंस आया वो मैंने यहाँ लिख दिया है। और ये मेरा फार्मेसी बिल्स का जितना एक्सपेंस आया वो यहाँ मैंने लिख दिया है। और टोटल अमाउंट जितना मैं क्लेम करने वाला हूँ वो मैंने यहाँ लिख दिया है। फिर जो प्राइमरी इंश्योर्ड है जो उसको जो है प्राइमरी इंश्योर्ड उसको जो है अपना पैन नंबर यहाँ लिखना है। फिर प्राइमरी इंश्योर्ड को यहाँ अपना अकाउंट नंबर यहाँ लिखना होगा। फिर प्राइमरी इंश्योर्ड को जो है यहाँ अपना बैंक नेम और ब्रांच नेम साथ में यहाँ लिख देना है। और यहाँ जो है I F S C code यहाँ लिखना होगा। Declaration by the insured, insured को जो है इस डिक्लेरेशन को ज़रूर पढ़ लेना है। फिर जो इंश्योर है उसे अपने यहाँ सिग्नेचर कर देने हैं।
और यहाँ डेट लिख देनी है और यहाँ प्लेस लिख देना है। और इसके साथ साथ आपको ये फॉर्म भी मिला होगा, ये गाइडेंस है के लिए फॉर्म है कि मतलब किस तरीके से फिल करना है, इसे भी आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद आपको ये क्लेम फॉर्म भी मिला होगा, क्लेम फॉर्म पार्ट बी, ये हॉस्पिटल वाले भरते हैं, इसमें आपको कुछ नहीं भरना है, ये हॉस्पिटल वाले ही भरेंगे, इसमें आपको कुछ भी नहीं भरना है। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि क्लेम के दौरान कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा और कोई डॉक्यूमेंट्स की भी ज़रूरत पड़ती होगी तो इंश्योरेंस कंपनी आपको बताएगी कि हमें ये ये डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है। तो सबसे पहले जो है डिस्चार्ज समरी, उसके बाद claim form part A plus part B, part A जो कि आपने भरना है, पार्ट बी या हॉस्पिटल वाले भरेंगे, hospital main bill, hospital breakup bill, hospital bill payment and receipt, यानी कि आपने जो भी पेमेंट्स किए हैं उनकी रसीदें, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट विद प्रिस्क्रिप्शन, यानी कि आपने जो भी टेस्ट कराए हैं, ब्लड टेस्ट हो गया या फिर सीटी स्कैन हो गया, एक्सरे हो गया, अल्ट्रासाउंड हो गया, जो भी मतलब हॉस्पिटलाइजेशन के दौरान जो भी टेस्ट हुए हैं उनकी reports with prescription, pharmacy bill with prescription, ID proof of insured person hospitalise, ID proof of primary insured person, cancel cheque of primary insured person, और जो आपको पॉलिसी मिली होगी उसकी ई कार्ड। तो ये ये नॉर्मली क्लेम के दौरान इन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा और कोई डॉक्यूमेंट्स की भी ज़रूरत पड़ती होगी तो इंश्योरेंस कंपनी आपको बताएगी कि हमें ये ये डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है। और आपका कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाके अपना सवाल ज़रूर पूछिएगा, उनका मैं रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। तो आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आयो पसंद तो यार लाइक ज़रूर करना, दोस्तों के साथ शेयर करना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।